स्कूल से घर लोट रही नबालिक लड़की से ग्यांगरेप चार आरोपी फरार सारण के भेलदी थाना छेत्र में एक नबालिक लड़की से दुशकर्म का मामला सामने आया है पीडित लड़की का आरोप है कि कार सवार चार लोगों ने अगवा कर उसके साथ बलतकार किया घटना शुकरवार की है जब लड़की जहुआ पट्टी में अपने स्कूल से घर लोट रही थी बेल्दी थाने में FIR दर्श की गई है और जाच जारी है अब तक किसी आरोपी की गिरफतारी नहीं हो सकी है इस घटना में शामिल चार आरोपियों ने बलतकार करने के बाद लड़की को गडखा रोड पर फेक दिया और फरार हो गए आसपास के लोगों ने सडक पर लड़की को देखा और उसके घर वालों को सूचना दी बाद में पीडित लड़की को मेडिकल जाच के लिए सदर अस्पताल में भेजा गया परीजनों का कहना है कि लड़की घर से चार किलोमेटर दूर साइकल से स्कूल गई थी लोटते समयकार सवार चार लोगों ने उसे अगवा कर लिया और बलत कार करने के बाद गड़का रोड पर फेक दिया अब तक किसी आरोपी की गिरफतारी नहीं हो सकी है पुलिस कारवाई कर रही है और गिरफतारी के लिए जगा जगा दबिश दी जा रही है नेशन भारत के निउस रूम से शिवानी पांडे की रिपोर्ट देश और दुनिया के तमाम बड़े खबरों को जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारे चानल नेशन भारत को